गुड मॉर्निंग साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल our Study पे। साइंस की दूसरी क्लास है। जैसा कि आपके सामने क्वेश्चन दिख रहा है आप सभी को, आपके एक सामने एक बहुत अच्छी चीज़ रहेगी। आज हम एक एक क्वेश्चन को बड़े बारीकी से, बड़े प्यार से डिस्कस करेंगे। और भाई सारे भैया ने लाइक करनी है, जितने भाई बहन जितने मेरी वीडियो को देख रहे हैं लाइक करनी है सारे ने। यंग प्रत्यास्थता गुणांक का एसआई मात्रक क्या है? यंग प्रत्यास्थता इलास्टिसिटी का जो क्या बोला है, गुणांक का एसआई मात्रक क्या है? इसका गुणांक का एसआई मात्रक है दोस्तों न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। ठीक है साथियों, मैं उम्मीद करता हूं कि सबको अच्छे से समझ आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जो अगला क्वेश्चन है वो दे रखा है कि निम्न में से कौन सी अविमीय राशि है। अविमीय होता है जिसकी कोई विमाएं नहीं होती। क्या नहीं होती? कोई विमाएं नहीं होती। हमें यह बताना है। आपके सामने ऑप्शन है विकृति, श्यानता, गुणांक, गैस नियतांक, प्लांक नियतांक। तो ये जो क्वेश्चन जो आप देख रहे हैं, इस ये क्वेश्चन एसएससी में आया हुआ है, एसएससी के एग्जाम में आया हुआ है। और इसका जो हमारा आंसर रहेगा वो रहेगा विकृति। इसकी क्या है? अविमीय राशि है। कौन सी? विकृति। ठीक है साथियों, उम्मीद कर रहा हूँ सारे बहन भाइयों का समझ में आने लग रही होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आज का थर्ड, कौन सी राशि सदिश नहीं है? ये क्वेश्चन जो है बिल्कुल सीधे सीधे Group D और एग्जाम वगैरह में पूछे जाते हैं। निम्न में से कौन सी सदिश राशि नहीं है? सदिश राशि नहीं है। देखिए संवेग, वेग, कोणीय वेग, ये सब सदिश राशियां हैं। दो प्रकार की राशियां होती हैं, एक अदिश राशि होती है, एक होती है सदिश राशि। सदिश में क्या होता है, नाम से पता लगता है, जिसमें दिशा और परिमाण दोनों होता है। तो सदिश नहीं है तो द्रव्यमान एक सदिश राशि नहीं है। इनमें से, इनमें से द्रव्यमान जो है एक सदिश राशि नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आप चलेंगे। अदिश राशि, इनमें से आप सभी को बताना है कि कौन सी राशि अदिश है, कौन सी राशि अदिश है। तो देखिए जो बल आघूर्ण है, जो बल आघूर्ण मतलब घूमेगा, संवेग है, ये तो सदिश हैं। तो ऊर्जा जो है एक अदिश राशि है। ऊर्जा क्या है दोस्तों? एक अदिश राशि है। इसी प्रकार नेक्स्ट क्वेश्चन साथियों, <clears throat> निम्नलिखित में से कौन सी एक सदिश राशि है?
सदिश राशि बताना है आप सभी को। देखिए वीडियो बहुत लंबी तो नहीं जाएगी, करीब करीब 10 से 15 मिनट की जाएगी और सबने न्यू जी से लेके वीडियो देखनी है, न्यू एक नंबर का मज़ा आना चाहिए। अगला क्वेश्चन जो दे रखा है आप सभी के सामने कि निम्नलिखित में से एक सदिश राशि क्या है। सदिश राशि इनमें से देखिए दाब, ऊर्जा, कार्य, ये सब अदिश राशियां हैं और संवेग जो है, संवेग जो है मेरे मित्रों वो क्या है, एक सदिश राशि है। कौन सी राशि है दोस्तों? सदिश राशि। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसकी पीडीएफ आपको उसमें मिल जाएगी टेलीग्राम के चैनल पर। Telegram channel का लिंक जो है नीचे दिया हुआ है। आगे चलते हैं, कौन सी राशि सदिश नहीं है? कौन सी राशि सदिश नहीं है इनमें से? सदिश नहीं है तो इनमें से एक ही उत्तर आएगा, वो आएगा विस्थापन। विस्थापन जो एक ऐसी राशि है जो सदिश नहीं है। Sorry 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 मेरे मित्रों, आयतन आएगा। आयतन एक सदिश राशि नहीं है, बाकी सदिश राशियां हैं, सभी में दिशाएं होती हैं, आयतन में नहीं होती। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये बड़ा इंटरेस्टिंग और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, ये इंपॉर्टेंट है। एक्सेलरेशन क्या होता है? एक्सेलरेशन आप सभी को पता है कि change in velocity upon time, v minus u by t. V होता है फाइनल वेलोसिटी, अंतिम वेग, और यू होता है इनिशियल, स्टार्टिंग वाला, प्रारंभिक, इनिशियल। ठीक है साथियों, मैं उम्मीद करता हूँ सबको अच्छे से समझ आया होगा। v minus u by t यानी कि final velocity minus initial velocity y में टेक टाइम टेकन, तो ये रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ने से पहले मैं ये कहूँगा सभी के सभी शेयर मार दो। राइट हैंड की तरफ नीचे की तरफ शेयर है, शेयर का बटन है, और शिकारा की तरह भाई सोलह हाथ ना तारा शेयर का बटन है, फटाफट फटाफट दब दो, आग ला दो शेयरिंग की, कति न्यू धुआं उठा दो। नेक्स्ट क्वेश्चन है मित्रों, एक लड़की एक झूले पर बैठी है, स्थिति में झूला झूल रही है। सावन के झूलों ने मुझको बुलाया, मैं परदेसी घर वापस आया। तो अगला है कि एक लड़की एक झूले पर बैठ रही है, झूला झूल रही है, भाई फीलिंग ना लो, जी से लो। एक लड़की, क्वेश्चन को एंजॉय करिए, उस लड़की के घड़े सॉरी खड़े हो जाने पर दोलन का आवर्त काल में, जैसे एक लड़की झूला झूलती है, जब वो खड़े हो जाती है तो उसका जो दोलन का आवर्त काल है वो क्या रहेगा? दोलन का आवर्त काल क्या है वो कम हो जाएगा साथियों, क्योंकि उसकी हाइट बढ़ जाएगी। हाइट बढ़ने पर उसकी बॉडी से जो ऊपर का जो सिरा है उसके जो इसका ऑप्शन नंबर रहेगा ए, ऑप्शन नंबर रहेगा ए। दोलन का आवर्तकाल क्या है मेरे दोस्तों, कम हो जाएगा।
पीडीएफ के लिए मैं कह रहा हूँ कि Telegram channel को ज्वाइन करें आज ही। नेक्स्ट है, यदि किसी वस्तु, किसी चलती हुई वस्तु के वेग को दोगुना कर दिया जाए तो उसकी त्वरण दोगुना हो जाएगा, गतिज ऊर्जा दोगुनी हो जाएगी, गतिज ऊर्जा चार गुनी हो जाएगी। यह बहुत इंपॉर्टेंट है। ये Hssc के Group D में क्वेश्चन आया था, सेम Hssc D group में, डी ग्रुप में क्वेश्चन आया था ये जो आप ये क्वेश्चन देख रहे हैं। ये इसकी जो गतिज ऊर्जा है ये चार गुनी हो जाएगी वेलोसिटी का, क्योंकि एक बटे दो एम वी का स्क्वायर होता है। अगर वेलोसिटी को हम डबल कर देंगे, यानी कि वी की वैल्यू को अगर हम डबल कर देंगे तो दो का स्क्वायर क्या हो जाएगा, चार। तो इसकी गतिज ऊर्जा है वो चार गुनी हो जाएगी और यही हमारा आंसर रहेगा। यूपीपीसीएस के एग्जाम में आया हुआ है, किसी पिंड के द्रव्यमान और भार में अंतर होता है क्योंकि, आपके सामने ऑप्शन दे रखे हैं, किसी पिंड और द्रव्यमान के अंतर होता है क्योंकि द्रव्यमान परिवर्तनीय होता है जबकि भार स्थिर रहता है। बिल्कुल भी नहीं भाई, द्रव्यमान परिवर्तनीय नहीं होता, द्रव्यमान स्थिर होता है। द्रव्यमान स्थिर होगा और भार परिवर्तनीय होगा। डब्ल्यू जो होता है ना, डब्ल्यू वो होता है एम गुणा जी के, मास गुणा ग्रेविटी, यानी कि जो ग्रेविटेशनल फोर्स हमारे ऊपर लग रहा है, मास गुणा में ग्रेविटी, इसके कारण जो होगा वो डब्ल्यू होगा हमारा, इसलिए हमारा जो मास है वो चेंज नहीं होगा दोस्तों, वो क्या रहेगा, नियत रहेगा। नियत क्या रहेगा, नियत, जो तुम्हारी पढ़ने के अंदर बिल्कुल नहीं होती। ठीक है, आगे चलेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आगे क्वेश्चन है कि प्रत्येक क्रिया के बराबर एक, सॉरी, प्रत्येक क्रिया के बराबर वह विपरीत एक क्रिया होती है। Each and every reactions are equal but in opposite direction. ये न्यूटन के थर्ड लॉ में बोला गया था। कौन से लॉ में? ये थर्ड लॉ में बोला गया था। Third law of motion, third law of motion कहते हैं इसे हम, न्यूटन की गति का। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, रेलवे में पक्का क्वेश्चन आएगा आज की पीडीएफ से, पक्का क्वेश्चन आएगा। अगला क्वेश्चन है कि जल में तैरना न्यूटन की गति के किस नियम के कारण संभव हो पाया है? जल में जो तैरना होता है वो न्यूटन की किस गति के नियम के, पहले नियम, दूसरे, तीसरे और तीनों के, आपको बताना है। तो मैं ये बात कहता हूँ, ईच जैसे हम फोर्स लगाते हैं, पानी जितना हम हटाते हैं उतना ही हमारा शरीर आगे जा पाता है, इसलिए हमारा जो उत्तर रहेगा न्यूटन का थर्ड लॉ रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कि कोई भी पिंड जब तक आराम अवस्था में ही बना रहेगा, जब तक उस पर कोई बाह्य बल कार्य नहीं करता, जो कि जड़त्व का नियम भी है, यही, यही है जड़त्व का नियम, न्यूटन की गति का पहला नियम भी जिसे हम कहते हैं। और हमें यह बताना है कि ये किसने कहा था, ये कथन किसके थे? ये कथन थे आइजैक न्यूटन के, सर आइजैक न्यूटन के कथन थे मेरे दोस्तों। किसके थे? न्यूटन।
कई बच्चे कहते हैं कि जो ये पेड़ पर से सेब गिरा न्यूटन के सिर पर, काश वो पेड़ गिर गया होता तो हमें फिजिक्स नहीं पढ़नी पड़ती और न्यूटन वही मर जाता। मैं एक बात कहता हूँ, आवश्यकता आविष्कार की जननी है। न्यूटन कोई खोज नहीं करता, उसके अलावा और कोई कर देता। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, ज़्यादा बातों पर ध्यान न देते हुए। न्यूटन के पहले नियम को क्या कहा गया है? बहुत ही आसान और पूरे पैंतीस पैसे का क्वेश्चन है। न्यूटन के नियम को क्या कहा गया है? जड़त्व का नियम भी कहा गया है, law of inertia, law of inertia भी कहा गया है, जड़त्व का नियम। किस, किसका नियम? जड़त्व का नियम। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। रॉकेट का सिद्धांत, रॉकेट का सिद्धांत किस पर कार्य करता है? बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों। सारे के सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उठाए हैं आज मैंने। ये रेलवे में बहुत बार पूछा जाता है, अब की बार ग्रुप उसमें एनटीपीसी में भी आया था। न्यूटन के थर्ड लॉ पर काम करता है, न्यूटन के थर्ड लॉ पर काम करता है कौन? रॉकेट का सिद्धांत। ठीक है साथियों, पहला नियम जड़ता का नियम बताया था मैंने, दूसरा नियम अभी पढ़ा था हमने कि हम तैर पाते हैं तो उसके कारण हमारा जो उत्तर है वही एक ही रहेगा। आगे चलते हैं। बल की परिभाषा, बल की परिभाषा किसे, किस उसमें दी गई है? तो न्यूटन के गति के पहले नियम में, फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन में बल की परिभाषा दी गई है कि बल होता क्या है, न्यूटन की गति के पहले नियम के अंदर। ठीक है साथियों, आगे हम चलते हैं, आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बल जो है गुणनफल है किसका? बल जो है फोर्स इज मल्टीप्लाई ऑफ, मतलब मल्टीप्लाई ऑफ किसका है? मास इंटू एक्सेलरेशन का है, द्रव्यमान और त्वरण का है, द्रव्यमान और त्वरण का है, जो कि हमारा गति का दूसरा नियम भी है, जो हमारा गति का दूसरा नियम भी है और हमारा उत्तर भी यही है। F is equal to K M A, K constant है, एम क्या है दोस्तों? मास, ए है एक्सेलरेशन। अरे राइटिंग के लिए ताड़ियाँ बजा दो यार, देखो कितना अच्छा लिख दिया। आगे चलते हैं, क्या हो गया क्या ये? हाँ जी हो गया। आगे चलते हैं। यदि भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर आते हैं, यदि हम, मैंने एक वीडियो भी डाली थी पहले, उसी के करवा रहा हूँ मैं, तो जी का मान क्या होगा? जी का मान बताना है मेरे मित्रों। यदि भूमध्य रेखा से हम कहाँ जाते हैं, ध्रुवों की तरफ जाते हैं, हमें यह बताना है कि जी के मान में क्या परिवर्तन होगा। तो जी का मान जो है वो बढ़ेगा। क्या होगा? बढ़ेगा, क्योंकि सबसे ज़्यादा ध्रुवों पर होता है जी का मान और सबसे कम होता है भूमध्य रेखा के ऊपर। अगला क्वेश्चन जो है, और आज का शायद सेकंड लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, जाड़ों की रात में, जैसे ठंड की रात होती है ना, अत्यधिक बर्फ ठंड पड़ने पर पानी की पाइपें फट जाती हैं, क्योंकि क्या होता है बताइए। आपके सामने चार ऑप्शंस हैं, आप अच्छी तरह से पढ़ पा रहे हैं इनको, बड़े आराम से आप उत्तर दे सकते हैं इनका। देखिए आपके ऑप्शंस जो हैं वो जमने के बाद जो पानी है, पानी का घनत्व कम हो जाता है, ये बिल्कुल झूठ है भाई कोरी। जमने के बाद पानी कठोर हो जाता है और उसकी कठोरता पाइप को तोड़ देती है, यह भी झूठ है भाई, प्योर झूठ है। जमने के बाद पानी का आयतन बढ़ जाता है, बिल्कुल बढ़ जाता है मेरे मित्रों, मित्रों मित्रों को समझ के मोदी ना समझ लियो भाई। भाई वो कहाँ, वो फाइव स्टार रेटेड आदमी है और हम उसके सामने कुछ भी नहीं है। अगला क्वेश्चन, सड़क पर चलने की अपेक्षा बर्फ़ पर चलना कठिन होता है, क्यों? देखिए एक फोर्स, फ्रिक्शन फोर्स बताया था मैंने, फ्रिक्शन फोर्स बताया था, जिसे हम क्या कहते हैं, घर्षण बल कहते हैं। क्या कहते हैं? घर्षण बल। जो घर्षण बल होता है वो बल क्या कहलाता है? जब हम एक वस्तु चलती है किसी दूसरी वस्तु के ऊपर, जो उस एक वस्तु का निचले वाला सिरा होता है उसके कांटेक्ट में आने पर, मैंने बहुत अच्छे से करवाया था फोर्स एंड लॉज में, आप अच्छे से देख सकते हैं। सड़क पर चलने की अपेक्षा बर्फ पर चलना कठिन होता है, क्यों? क्योंकि आप जब देखते हैं कि बर्फ़ सख्त, सड़क से सख्त होती है ना भाई, बिल्कुल भी नहीं होती। बर्फ़ जो है सड़क से सख्त नहीं होती बिल्कुल भी। तो अगर मैं ये कहूँ कि बर्फ़ में सड़क की अपेक्षा घर्षण कम होता है, फ्रिक्शन क्या है, लेस होता है, लेस फ्रिक्शन। इसी के कारण क्या है, लेस फ्रिक्शन होता है, इसी के कारण नहीं चल पाते। अगर किसी साथी ने यहाँ तक वीडियो को देखा है, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। और शाम को छः बजे वीडियो आएगी रीजनिंग की, वो देखना ना भूलें और इसको शेयर करना ना भूलें अपने दोस्त मित्रों मित्रियों के पास।